Hello friends, welcome back to my channel, it's me Kaveri Bora. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ two months Thai blue drama last episode. चलिए वीडियो स्टार्ट करती हूँ। स्टार्टिंग में हमें दिखाए जाते हैं यो और बहन को, जो दोनों साथ बात करके आ रहे होते हैं। फिर वहाँ पीफा आते हैं और यो का सामान लेता है और फिर वहाँ से बहन चले जाते हैं। उतने में यो किसी को ढूंढ रहे होते हैं। तभी पीफा पूछते हैं, तुम किसे ढूंढ रहे हो? चलो खाना खाने के लिए। यो कहता है, मुझे पहले पीकिट और पी बीम का इंतज़ार करना होगा और धन्यवाद देना होगा। पीफा पूछते हैं, किस लिए धन्यवाद देना चाहते हो? यो कहता है, यह गुलदस्ता के लिए, क्योंकि मुझे पीकिट और पी बीम के कारण पॉपुलर वोट मिला। पीफा कहता है, मुझे नहीं लगता। यो कहता है, क्यों नहीं? पीफा कहता है, मेरा दो हज़ार डॉलर बट उस चीज़ में चला गया। ऐसे कहकर पीफा वहाँ से चले जाते हैं। तभी यो स्माइल करके उसके पीछे भागकर जाते हैं और पूछते हैं, यह वास्तव में तुम्हारा है? पीफा कहता है, यह और किसका हो सकता है? फिर पीफा उसे और भी अधिक गुलाब देता है। पीफा फिर यो से किसके लिए कहता है। पहले तो वो मना करता है, लेकिन कुछ साहस जुटाकर वो गाल पर किस लेने के लिए कोशिश करता है, जबकि पीफा दूर देख रहा होता है। लेकिन पीफा सही समय पर मुड़ जाती है और वो अंत में होठों पर किस लेते हैं। इस बीच पीकिट एमिंग के साथ रात के खाने पर न जाने की पूरी कोशिश करता है। पी बीम भी पी किट को एमिंग के साथ जाने के लिए वहां छोड़कर चला जाता है। फिर दोनों कार से जा रहा होता है। तभी एमिंग कहता है, जब मैं मंच पर था तब भी मैं आत्मविश्वास से भरे हुए थे। क्या तुम जानते हो कि मैं कितना दबाव महसूस किया था? पीकिट कहता है, मुझे ये सब कैसे पता होगा? एमिंग कहता है, अगर मैं कैंपस मून नहीं होता तो मैं अभी तुम्हारे लिए गाड़ी नहीं चला रहा होता। पीकिट कहता है, तो आखिर में तुम्हें मेरी वजह से टाइटल चाहिए था। एमिंग कहता है, उन लोगों को मत बताना जो मेरी जय जयकार करते हैं, मैं सीरियसली कह रहा हूँ। एक्चुअली गाइस, ये बात एमिंग ने इसलिए कहा क्योंकि एमिंग जो टाइटल आज प्राप्त किया था कंपटीशन में, वो सिर्फ किट के लिए ही प्राप्त किया था।
फिर कहता है, उस तरह मत बनो, जब तुम शर्मीले होते हो तब तुम कसम खाते हो। ऐसे ही बात कर रहे होते हैं तभी एमिंग को एक्स गर्लफ्रेंड फोन करते हैं और बधाई देते हैं। तभी पी किट जेलस फील करते हैं और परेशान हो जाता है। एमिंग कॉल कट कर देने के बाद किट को पूछते हैं, तुम किस रेस्टोरेंट में खाना चाहते हो? किट कहता है, मुझे अब भूख नहीं है। एमिंग कहता है, तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुम्हें खाना पड़ेगा, पहले ही बहुत देर हो चुकी है। किट कहता है, मैं वास्तव में भूखा नहीं हूँ। फिर दोनों रेस्टोरेंट पर जाकर बैठ जाते हैं। एमिंग पूछते हैं, तुम क्या खाना चाहते हो? किट कहता है, तुम जो भी लोगी। तभी एमिंग खाने के लिए ऑर्डर कर देते हैं। फिर किट के पास बैठकर कहता है, मैं तुम्हें यहाँ लाया क्योंकि मैं चाहता हूँ कि यह हमारा रेगुलर स्थान हो। लेकिन किट कुछ नहीं बोलता। फिर एमिंग पूछता है, तुम्हारा चेहरा इतना गुस्सा क्यों दिख रहा है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। किट कहता है, तुम्हारे पास मुझसे कहने के लिए कुछ भी नहीं है। एमिंग कहता है, क्या यह मुबान के बारे में है? वो मेरी एक्स गर्लफ्रेंड है। किट कहता है, मैंने जो सुना उससे वो एक एक्स गर्लफ्रेंड की तरह नहीं लगता। एमिंग किट को परेशान देखकर मुबान के बारे में लेकर समझाने के लिए कोशिश करता है कि मैं इसके बारे में सोचना पूरी तरह से भूल गया, मुझे आदत हो गई है उससे इस तरह से बात करना, इसलिए उसके साथ बात करते समय तुम्हारी भावनाओं के बारे में मैं सच में भूल गया। एक्चुअली मुबान वो व्यक्ति है जिसे मैंने अपनी सभी एक्स गर्लफ्रेंड से सबसे लंबे समय तक डेट किया था। शायद तेरह लोग या पंद्रह लोग इन सब के बीच एक वो होगा। मैंने मुबान को करीब एक साल तक डेट किया और फिर हमारे बीच ब्रेकअप हुआ। वो मेरी लेटेस्ट एक्स है। हम एक दूसरे के बहुत करीब हैं। एक बार जब हम अलग हो गए तब हम एक दूसरे के लिए निकनेम का उपयोग करना बंद नहीं कर पाया, इसीलिए हमने इसे नहीं बदला। वो मुझे कॉल करना पसंद करती है, इसलिए मैं उससे बात करता हूँ, लेकिन हम दोनों सिर्फ दोस्त हैं। किट पूछते हैं, तुम क्यों ब्रेकअप दी? एमिंग कहता है, क्योंकि मैं किसी और को पसंद करता हूँ।
किट कहता है, तुम सच में गधे हो। एमिंग कहता है, उस समय मैं उस व्यक्ति को इतना पसंद नहीं करता था कि मैं उन्हें डेट करूं और मैं मुबान से प्यार नहीं करता था, लेकिन तब भी मैं डेट करता रहा, इसलिए मुझे लगा कि मैं सिंगल रहना पसंद करूंगा। किट कहता है, तुम्हारे पास एक गर्लफ्रेंड थी, उसके बावजूद भी तुम किसी और को पसंद कैसे कर सकते हो? आखिर तुम्हारे साथ समस्या क्या है? एमिंग कहता है, अब उस व्यक्ति को डेट कर रहा हूँ जो व्यक्ति मेरे सामने नूडल्स खा रहा है। किट कहता है, तुम क्या कर रहे हो? एमिंग कहता है, भले ही मैं एक खिलाड़ी हूँ, लेकिन जब मैं किसी को पसंद करता हूँ तब मैं वास्तव में उस व्यक्ति को पसंद करता हूँ। फिर एमिंग किट को हॉस्टल के सामने ड्रॉप कर देता है। उतने में एमिंग कहता है, वास्तव में तुम्हारा हॉस्टल भी यो के हॉस्टल के करीब है, क्या मुझे इधर उधर रहने के लिए जाना चाहिए? किट पूछते हैं, तुम कहाँ रहते हो? एमिंग पूछते हैं, क्या तुम मिलने जा रहे हो? किट कहता है, मुझे नहीं पूछना चाहिए था। एमिंग कहता है, मैं यहाँ अक्सर आता जाता रहता हूँ क्योंकि मुझे यो को लेने के लिए आना पड़ता है, लेकिन अब मुझे नहीं लगता है कि मुझे उसे लेने के लिए आने की ज़रूरत है क्योंकि अब उनके पास खुद का एक हैंडसम ड्राइवर है, लेकिन तब भी मुझे बार बार इधर उधर आना चाहिए तुम्हें लेने के लिए। किट कहता है, कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे पास एक कार है और साथ ही साथ मेरा अगला पड़ोसी ए बीम भी है, मुझे उससे सवारी मिल सकती है। एमिंग कहता है, सेमेस्टर स्टार्ट होने में लगभग समय हो गया है, हम कैंपस पर स्टडी कर सकते हैं। किट कहता है, तो क्या हुआ? एमिंग कहता है, मैं तुम्हारा चेहरा देखना चाहता हूँ। फिर किट जाने लगते हैं। उतने में मुबान फिर से कॉल करती है और कहती है, हम जब भी बात करते हैं तब भी मैं सोचता हूँ कि हम दोनों फिर से एक हो जाएंगी। तभी एमिंग कहता है, मैं जब तुम्हें डेट कर रहा था तब से मैं किसी और को पसंद किया था और वो व्यक्ति है जो व्यक्ति अभी मेरे साथ है। फिर वो लड़की कहती है, अगर तुमने मुझसे प्यार नहीं किया तो मेरी देखभाल क्यों कर रहे थे? ऐसे ही कुछ कह रहे होता है। तो फिर एमी उसका कॉल काट कर देते हैं।
उतने में कीट कहता है, उसकी भावनाओं को ठेस पहुंची है। एमिंग कहता है, मेरी भावनाओं को भी ठेस पहुंची है, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ? मेरी आंखें सिर्फ तुम्हें देख रही है, मुझे क्या करना चाहिए? कीट पूछता है, मेरे बारे में क्या अच्छा लगता है? एमिंग कहता है, कुछ नहीं, मैं बस तुम्हें पसंद करता हूँ। तभी कीट मन ही मन स्माइल करता है और कार से बाहर जाकर एमिंग को टाइटल का बधाई देता है। तभी एमिंग अपना टाइटल उसे देता है और वो लेता है। फिर वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन पीछे से एमिंग उसे कहता है, आज रात मैसेज का रिप्लाई करना। फिर अगले स्क्रीन पर हमें दिखाए जाते हैं पीफा और यो को, जहां यो पीफा ने दिए हुए गुलाब दस्ता को उसके फोटो के पास रखने के लिए जगह ढूंढ रहे होते हैं। तभी पीफा यो के पीठ पीछे आकर पकड़ लेता है और कहता है, असली इंसान यही है, लेकिन तुम अभी इसे देख रहे हो। यो कहता है, तुम ये क्या कर रहे हो? ऐसे कहकर एक मुक्का दिखाते हैं। तभी पीफा कहता है, मुझे मारो। तभी यो उसे धीरे से मारते हैं। फिर पीफा यो के फेस पर एक किस करते हैं और फिर बेड पर बैठ जाते हैं। तभी यो कहता है, तो यह तुम्हारा कमरा है या मेरा कमरा? पीफा कहता है, मैं आसानी से यहाँ से नहीं जाऊंगा। यो कहता है, शामलेस। पीफा कहता है, बेशक। फिर पीफा बीम की मदद से यो के लिए कुछ योजना बना रहा होता है। जब वो बीम से मिलने के लिए नीचे जाता है और सीक्रेट गिफ्ट को देखता है, तब वो गिफ्ट गलत निकलता है। तभी सही गिफ्ट को लेने के लिए पीफा और बीम सेल्स लेडी के पास जाने का फैसला करते हैं, लेकिन ट्रैफिक के वजह से थोड़ा समय लगता है। और जब वो यो के कमरे में वापस आता है तो यो पहले से ही बिस्तर पर होता है और थोड़ा अपसेट होता है। हालांकि पीफा उसे वो उपहार देकर उसे मना लेता है, जिसे पाने के लिए उसने बहुत मेहनत की थी, जो एक मैचिंग ब्रेसलेट है जो यो ने पहले ही पीफा को दिया था। फिर एमिंग को दिखाए जाते हैं जहां कीथ एक मैसेज करता है कि अभी अभी रीडिंग करने के बाद मैं सोने के लिए जा रहा हूँ। एमिंग पूछते हैं, क्या तुम्हारे हाथ फिर से फिसल गया? अपने हाथों को खिसकाना ना भूलो और टाइप करो कि तुम मुझसे प्यार करते हो। ऐसे दोनों बात कर रहा होता है। इस सब से हमें पता चलता है कि एमिंग को भी पी किट लाइक करने लगता है। फिर यो और पीफा को दिखाए जाते हैं जहां दोनों मैचिंग बेडलेस पहनने के बाद अपने हाथों को देख रहा होता है। पीफा आधिकारिक तौर पर यो को अपना बॉयफ्रेंड बनाने के लिए कहता है और कहता है कि हम दोनों बहुत लंबे समय से एक जैसा ही महसूस करके आए हैं। तुम भी मुझे पसंद करते हो और मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ, मतलब हम दोनों एक दूसरे को प्यार करते हैं। क्या मैं तुम्हें ख्याल रख सकता हूँ एक बॉयफ्रेंड के रूप में? क्या तुम मेरे साथ डेट करने जाओगी? तुम मेरे बॉयफ्रेंड हो और मैं तुमसे प्यार करता हूँ। लेकिन यो कुछ नहीं कहता। हालांकि हम सभी को पता है कि यो उससे कितना प्यार करता है। उसका कमरा सिर्फ पीफा की तस्वीरों से ही भरा है और इसीलिए कोई संदेह नहीं होता है कि पीफा से वो कितना प्यार करता है। फिर दोनों के बीच लिप किस होता है और यहीं पर एपिसोड 12 खत्म हो जाते हैं, जो लास्ट एपिसोड है। गाइस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you for watching my video. Bye bye.